ना मैदा, ना सूजी, ना बेसन। आज हम बनाएँगे गेहूँ के आटे और उबले हुए आलू का ये नाश्ता, जो दिखने में ही काफ़ी कुरकुरा और टेस्टी है और इसे बनाना तो बहुत ही आसान है। आप इधर बनाते जाएँगे और इधर सारे बच्चे चट करते जाएँगे। इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बाउल लिया है और इसमें हम डालेंगे एक प्याला गेहूँ का आटा। आप चाहें तो यहाँ पर मैदा भी ले सकते हैं, लेकिन गेहूँ का आटा हेल्दी होता है, इसलिए मैं यहाँ पे सिर्फ गेहूँ के आटे से ही ये नाश्ता बना रही हूँ। और थोड़ा सा इसमें हम कटा हुआ धनिया का पत्ता डालेंगे और आधा चम्मच के करीब कुटी हुई लाल मिर्च मिर्च आप अपने हिसाब से डालिएगा। और साथ में हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी, इससे आटे में कलर आएगा। और यहाँ पे हम एक चम्मच सफ़ेद तिल डालेंगे और साथ में हम यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक भी ऐड करेंगे। तो नमक आप अपने अनुसार डालिएगा, क्योंकि आगे भी हम नमक डालने वाले हैं। और यहाँ पे आप सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए कि हमने जो धनिया के पत्ते और मिर्ची वगैरह डाले हैं वो एक जगह पे ना रहें। जब ये सारी चीज़ें अच्छी तरह से आपस में मिल जाएं तब हम इसमें दो चम्मच रिफाइंड ऑयल डालेंगे। तेल डालने के बाद हम इसे कुछ इस तरह से अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। ये चम्मच से नहीं हो पा रहा है तो हम हाथ से ही कुछ इस तरह से ऐसे ऐसे करके हल्के हाथों से मिक्स करते जाएंगे। हमें आटे को ज़्यादा रगड़ना नहीं है, बल्कि हल्के हाथों से कुछ इस तरह से मिक्स करते जाना है। हम आटे को जितनी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे हमारा नाश्ता उतना ही कुरकुरा और टेस्टी बनेगा। हम इसमें रूम टेम्परेचर का थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे ताकि एक कड़ा डो बन सके, वरना गर्म पानी से ये एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। तो ये देखिए मैंने कुछ इस तरह से हमने इसे रोटी से कड़ा आटा ही गूंधा है। ये देखिए, तो इसे हम 10 मिनट के लिए रेस्ट करने देते हैं ताकि ये फूल सके। उसके बाद मैंने यहाँ पे दो उबले हुए आलू लिए हैं, इसे हाथों से कुछ इस तरह से चूर लेंगे। आप चाहें तो इसे कांटे चम्मच या किसी मैसर से इस तरह से हल्के हल्के चूर लीजिए। ये हो चुका है। अब हम यहाँ पे एक चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और हम यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक भी ऐड कर लेंगे। हमने ज़ीरे और काली मिर्च को भूनकर कूट लिया था, उसे यहीं पर ऐड कर लेंगे। और साथ में हमने दो प्याज को बारीक काट लिया है, उसे यहीं पर ऐड कर लेते हैं। और हमने दो मिर्ची को बारीक बारीक काट लिया है, इसे भी हम डाल देंगे। और मैंने यहाँ पे एक इंच अदरक को बारीक क्रश करके डाला है। और हमने यहाँ पे हरी धनिया की पत्ती को अच्छी तरह से बारीक बारीक काट लिया है, इसे भी ऐड कर लेंगे। और चटपटे स्वाद के लिए आप यहाँ पे आधा चम्मच अमचूर पाउडर भी ऐड कर लीजिए। आप चाहें तो यहाँ पे खटाई भी ऐड कर सकती हैं। और इन सबको अच्छी तरह से हाथों से मिक्स कर लेंगे कुछ इस तरह से।
हमारी चटपटी और मज़ेदार फीलिंग बनकर रेडी हो चुकी है। तो अब हम आगे की तरफ चलते हैं। हमने पहले ही 10 मिनट के लिए जो आटे को रेस्ट पे रखा था वो हमारा कुछ इस तरह से फूल चुका है। तो इसे एक बार अच्छी तरह से कुछ ऐसे करके मिक्स कर लेंगे ताकि ये थोड़ा और नरम हो सके। और इससे छोटे-छोटे 2 से 3 4 आपके जितने डो हो बना लीजिए। मैंने इस तरह के 4 लोई को कट कर लिया है और एक लोई को इस तरह हाथों में मसलते हुए इसे चिकना कर लेंगे ताकि फटे ना। हम इसे चकले पर ही कुछ इस तरह से फ्लैट कर देंगे। आप चाहें तो इसे फर्श पर भी अच्छी तरह से बेल सकती हैं, वो आसानी से बेल जाएगा। ये बहुत ही नरम और सॉफ्ट है। तो मैंने कुछ इस तरह से ऐसे बेल लिया है। तो मैंने इसे ज़्यादा मोटा या पतला नहीं रखा है। अब हम इस पूरी पे फीलिंग को कुछ इस तरह से ऐसे करके रखेंगे और इसे लंबाई में कर लेंगे ऐसे। अब इस पूरी को एक सिरे को कुछ इस तरह से ऐसे करके उठाते हुए हम टाइटली मोड़ेंगे कि ये खुले ना। तो इस पूरी को हमें ज़्यादा नहीं मोड़ना है, आधा ही मोड़ना है ऐसे। और उसके बाद आधे को हम इस तरह छुरी से कट करते जाएंगे ताकि इससे आगे हम दिखाएंगे कि कैसे बनेगा। तो आप इसे अपने हिसाब से मोटा या पतला कट कर सकती हैं। मैंने कुछ इस तरह से ऐसे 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 करके मैंने कट किया है, ये देखिए। और जब ये सारे अच्छी तरह से कट हो जाएं तो एक बार फिर से हम ऐसे ऐसे करके छुड़ा लेंगे ताकि एक दूसरे में सटे ना रहें। और इसे इस तरह से टाइटली मोड़ेंगे ताकि ये अलग-अलग हो जाए। ये देखिए ऐसे। इसे इस तरह से जब हम फोल्ड करेंगे तो ये थोड़े पतले भी हो जाएंगे और इसे फ्राई करने में भी आसानी होगी। और हम इसे कुछ इस तरह से ऐसे करके छितार देंगे तो ये ऐसे राउंड हो जाएगा। और ये जो बचा इस तरह एक मुंह से दूसरे मुंह में कुछ इस तरह से सटा देंगे तो ये आसानी से सट जाएगा। ये देखिए। और इसे सेट करने के बाद ये चारों तरफ जो पत्ती है इसे एक पत्ती को दूसरी पत्ती में ऐसे करके सटा देंगे। तो हम इसे इसी तरह से एक एक करके सारे को एक दूसरे में सटाते जाएंगे तो हमारा एक डिज़ाइन तैयार हो जाएगा। तो ये सारे पत्ती एक दूसरे में सटकर एक डिज़ाइन बन जाएंगे। ये देखिए ऐसे। तो हमारा ये एक फूल तैयार हो चुका है। तो इसी तरह से हम बहुत सारे यानी चार बना चुके हैं। ये देखिए, ये भी दिख रहा है ना, बिल्कुल पत्ती। हमने तेल को पहले ही मीडियम गरम कर रखा है। तो यहाँ पर हम एक एक करके सारे को ऐसे ऐसे रखते जाएंगे। हम तेल को ज़्यादा गर्म नहीं रखेंगे वरना एक बार ये जल जाएगा। तो हम इन्हें इसे मीडियम गरम कर रखा है और ऊपर से ये एक एक चम्मच ऐसे ऐसे करके डालते जाएंगे। तो ये देखिए दो मिनट बाद इसका कलर कुछ चेंज हो चुका है। तो हम इसे उलटते पलटते हुए फ्राई करेंगे। तो ये देखिए कुछ देर बाद इसका कलर कुछ ऐसा हो गया है, ये दिखने में भी अच्छा लग रहा है। तो इस तरह के नाश्ते आप बच्चों को लंच में भी दे सकती हैं या घर पे कोई मेहमान आए तो उन्हें भी दे सकती हैं। तो वो तो पूछेंगे कि आपने ये कैसे बनाया, और बच्चे तो इसे खुशी खुशी खाएंगे। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर आपको अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को नए हैं तो subscribe कर लीजिए, और अगर आपने पहले से subscribe रखा है तो thank you. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई recipe के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।